Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Kale chane की बहुत ही टेस्टी सी सब्जी की रेसिपी।
मैं Kale chane ki sabji दो तीन तरीके से बनाती हूँ, जिसमें से आज मैं एक तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। यह तरीका बहुत ही आसान है और इसे बनाने में बहुत ही कम समय लगता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं सबसे पहले मैंने यहाँ ले लिया है चने, जो कि मैंने रात भर के लिए भिगो के रख दिए थे। इस तरह से भीगने भीगने में लगभग दस घंटे का टाइम लगा है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसे अच्छे से धोकर और कुकर में डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, हाफ टेबल स्पून के आसपास, और कुकर का ढक्कन बंद करके हम इसमें छः से सात सीटी लगा लेंगे। जब तक चना हमारा बॉयल हो रहा है तब तक हम कर लेंगे इधर मसाले की तैयारी। तो सबसे पहले हम इसमें ले लेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, इसी के साथ हम लेंगे जीरा पाउडर। इसके बाद हमें इसमें डालना है रेड चिली पाउडर। आप जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से मिर्च का पाउडर डालें। और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें गरम मसाला पाउडर, और इसमें हम डालेंगे chana masala. अगर आपके पास ना है तो आप ना डालें, मेरे पास था तो मैंने डाल दिया है। और इसे हम थोड़ा सा पानी मिलाकर रख देंगे अभी। अब हमारे चने हो गए हैं बॉयल। मैंने यहाँ बाउल में चने को निकाल लिया है। मैंने यहाँ पे छः से सात सीटियाँ लगाई हैं इसमें। आप इस तरह से चेक कर लें कि ये सॉफ्ट हुआ कि नहीं। इसे हाथों पर दबा कर देख लें इस तरह से। चने हमारे बहुत अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इस बॉयल चने में से हमें थोड़ा सा चना लेना है और इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा अलग से मिक्सर ग्राइंडर में थोड़ा सा चना ले लूँगी। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची और टमाटर। इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो इसका पेस्ट हमने इसलिए बनाया है कि gravy को हम थोड़ा सा गाढ़ा कर पाएँ। और इस ट्रिक से अगर आप चने बनाएंगे तो आपके चने बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और इस तरह से पीस लेना है हमें थोड़ा सा चना लेकर, बहुत ज़्यादा नहीं पीसना है, थोड़े से ही चने हमें पीसने हैं इस तरह से। और इसका पेस्ट बना लेंगे हम। अब हमें बनाना है चने के लिए मसाला। तो सबसे पहले हमें लेना है कढ़ाई और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें ऑयल। मैं अब इसमें हमें डालना है जीरा। मैं यहाँ डाल रही हूँ जीरा और एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे प्याज और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। और इसमें हम डाल देंगे नमक नमक डालने से हमारा प्याज थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। हम प्याज के साथ ही अदरक लहसुन को भुनेंगे जिससे उसका कच्चापन थोड़ा दूर हो जाए। यहाँ पर प्याज हो गया है गोल्डन ब्राउन। इसके बाद हमने जो बनाकर मसाला रखा था इसमें डालेंगे हम। मसाला हमने इसमें डाल दिया है और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। हमें मसाला को तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए, और जब ये मसाले जब तेल छोड़ने लगेंगे तब हम इसमें डालेंगे चने और टमाटर का जो पेस्ट हमने बना के रखा है उसे भी हम इसी में डालेंगे। यहाँ पर मसालों को भूनते हुए मुझे दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे चने और टमाटर का पेस्ट जो हमने पहले से बना के रखा है, तो हम इसमें डाल देंगे। और इस चने और टमाटर का पेस्ट इसमें डालने के बाद इसे हम फिर से पाँच से सात मिनट तक लो फ्लेम पर हम इस तरह से इसे भून लेंगे। यहाँ पर मसालों को भूनते हुए मुझे छः से सात मिनट हो गए हैं। तो अब इस स्टेज पे हमें डाल देने हैं हमारे बॉईल किए हुए चने। जिस पानी में हमने चने को बॉईल किया है उस पानी को हमें फेंकना नहीं है, हमें इसी में उस पानी को डाल देना है चने सहित। और इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और gravy के साथ हमें चने को पाँच से सात मिनट तक फिर पकाना है, जिससे इसका पूरा फ्लेवर जाएगा चने के अंदर। अब यहाँ मुझे चने को पकाते हुए इस gravy के साथ सात आठ मिनट हो गए हैं। तो अब हमारी ये जो सब्जी है बिल्कुल तैयार है। तो इसमें हम लगाएंगे एक तड़का। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है। इससे पहले हम सब्जी में डाल लेंगे और कसूरी मेथी हाथ में थोड़ा सा क्रश करके, और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। और इसके बाद हम लगाएंगे इसमें तड़का। सबसे पहले हमें एक करछी में दो टेबलस्पून घी ले लेना है और इसे गर्म कर लेना है। और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे रेड चिली पाउडर और इसी के साथ हम डालेंगे हरी मिर्च और इस पे हम इसको डाल देंगे इस तरह से। यहाँ पर तैयार हो गई हमारी टेस्टी सी सब्जी। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।